आज के इस वीडियो में हम आपकी क्लास टेंथ General English की वर्कबुक का जो फर्स्ट लेसन है उसमें पोइम है और उस पोइम के क्वेश्चन आंसर हैं जो एग्जाम में आते हैं। बाकी जो एक्सरसाइज हैं उसमें वोकेबलरी, स्पीकिंग, राइटिंग, रीडिंग से रिलेटेड वर्कबुक में जो भी हैं वो आपके स्कूल में करा दी जाएंगी, आप भी उनको कर सकते हैं। एग्ज़ाम रिलेटेड ये जो पेपर में आता है, बोर्ड पेपर में, वो इस वर्कबुक से जो पोइम या तो हर लेसन में पोइम दी है या अनसीन पैसेज दी है, तो पोइम जो दी है उसके क्वेश्चन आंसर एग्जाम में आते हैं या फिर किसी लेसन में अनसीन पैसेज दी है उसके क्वेश्चन आंसर आते हैं आपके बोर्ड पेपर में। तो हम केवल उन्हीं को कराएंगे, बाकी एक्सरसाइज आप खुद कर सकते हैं, क्योंकि उसका टेक्स्ट बुक का भी मटेरियल बहुत होता है। आप वर्क बुक से ये सिलेक्टेड क्वेश्चन आंसर करेंगे तो आप बेहतर नंबर एग्जाम में लाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लेसन में जो पोएम आपके दी है उसको हम समझते हैं। I woke before the morning, I was happy all the day. I never said an ugly word, but smiled and stuck to play. And now at last the sun is going down behind the wood, and I am very happy, for I know that I have been good. इस पोएम में जो बच्चा है वो ये शुरू करता है, बताता है कि जब वो सुबह उठता है तो सुबह उठने के, मॉर्निंग उठने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, उसको जल्दी उठ कर के कैसा फील होता है, सुबह से शाम तक जब वो रात को बिस्तर पर सोता है तब कैसा फील होता है। तो ये कुछ बातें उस, उसने जो उसके बच्चे के अंदर फीलिंग आती है, लड़के के अंदर, वो फीलिंग उसने एक्सप्रेस की है। तो शुरुआत की पहली लाइन ही ये कहती है, I woke before the morning, मैं सुबह से पहले उठ गया, जाग गया। ठीक है ना, सुबह से, सुबह होने से पहले यानी रोशनी होने से पहले ही वो जाग गया। I was happy all the day, और मैं पूरे दिन भर खुश था। इसमें कोई दो राय नहीं है बच्चों कि आप जल्दी उठने की आदत डालेंगे तो आपका दिन भर बहुत अच्छा जाएगा, एनर्जी भी रहेगी, क्योंकि हमारे पास बहुत सा टाइम दिन भर का उपयोग करने के लिए हो जाता है। यदि हम लेट उठेंगे तो फिर उपयोग करने के लिए कम टाइम रहता है, और सुबह आप उठेंगे तो माइंड भी फ्रेश रहता है, क्योंकि उस समय पूरी रात भर की बॉडी जो है वो रेस्ट ले लेती है और रेस्ट के बाद में हम एनर्जेटिक रहते हैं। तो सुबह के टाइम का उपयोग आप पढ़ने के लिए करने की आदत डालें। तो जो बच्चा है वो बोलता है I woke before the morning I was happy all the day मैं सुबह से पहले जाग गया और मैं पूरे दिन भर खुश था। I never said an ugly word but smiled and stuck to play वो बताता है दिन भर कि उसने, मैंने एक भी बेकार का शब्द नहीं कहा, यानी किसी को भी उसने बुरी बात नहीं कही जो किसी को बुरी लगे, गलत लगे, ऐसा एक भी खराब शब्द, अगली वर्ड, बदसूरत शब्द उसने नहीं कहा। बस स्माइल्ड, मुस्कुराता रहा दिन भर एंड स्टक टू प्ले और पूरे जोश के साथ में अपने खेल में लगा रहा। खेलता रहा, मुस्कुराता रहा, किसी को एक भी बुरा शब्द नहीं कहा और सुबह से पहले वो उठ गया, ये वो कहता है। And now at last the sun is going down और अब अंत में जब दिन खत्म हो गया है the sun is going down तो सूर्य अस्त होने जा रहा है, डूबने जा रहा है। बिहाइंड the wood जंगल के पीछे, वो देखता है दूर जंगल है और जंगल के पीछे उसे दिखता है कि सूरज अस्त हो रहा है, यानी दिन ढल रहा है। अंत में दिन भर के बाद and I am very happy और मैं बहुत खुश हूँ। For I know that I have been good क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैंने अच्छा किया है, मैं अच्छा रहा हूँ। दिन भर मेरे साथ अच्छा हुआ है अच्छा रहा हूँ मैं, क्योंकि मैंने किसी को भी एक भी बदसूरत, खराब शब्द नहीं बोला, बुरा शब्द नहीं बोला, दिन भर मुस्कुराता रहा, खेलता रहा। अब जब शाम हो रही है, सूरज ढल रहा है तो मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि मैं पूरे दिन भर अच्छा रहा हूँ। My bed is waiting cool and fresh with linen smooth and fair वो कहता है कि जब सोने जा रहा है तो उसकी बिस्तर जो है my bed मेरा जो बिस्तर है, वो ठंडा हो चुका है, बिल्कुल ठंडा है और फ्रेश है। फ्रेश इसलिए है क्योंकि दिन भर कोई उस पर लेटा नहीं है तो उस पर सिलवट नहीं है और वो कूल है। वो बेड उस बच्चे का इंतज़ार कर रहा है सोने का और उस पर लाइनिंग की, लाइनिंग एक कपड़ा होता है सूती जैसा, उस पर साफ और चिकनी चादर, फेयर बिल्कुल साफ और स्मूथ चिकनी चादर बिस्तर पर बिछी हुई है और वो बिस्तर मेरा इंतज़ार कर रहा है सोने का। And I must be off to sleep in bye और मुझे अब सोने के लिए बंद हो जाना चाहिए, यानी जो भी मैं बातें बोल रहा हूँ, अब मुझे बातें बंद कर देना चाहिए, अब मुझे सो जाना चाहिए। And not forget my prayer परंतु सोने से पहले मुझे अपनी प्रेयर नहीं भूलनी चाहिए। प्रार्थना, ये प्रार्थना सबको करनी चाहिए सोते समय पर कि हे भगवान, जो भी दिन भर आपने मुझे दिया है, वो अच्छा रहा और इसी तरीके से मेरे अच्छे खुश होकर के सारे दिन दिन भर निकलें। ऐसी एक प्रेयर जब आप अपने शब्दों में और कुछ भी बोल सकते हैं, इस तरह की प्रेयर आप करके ही सोएँ, कुछ अच्छी आदतें आप डाल लें तो अच्छा है। तो वो बच्चा कहता है and not forget my prayer और मैं अपनी प्रेयर करना नहीं भूला। I know that till tomorrow I shall see the sunrise मैं जानता हूँ कि कल तक जो आने वाला कल है, मैं फिर सनराइज सूर्योदय देखूँगा। वो कहता है, उम्मीद करता है, वो आशा करता है कि मैं अगला दिन जब सुबह होगी, तब भी मैं इस सनराइज को देखूँगा। No ugly dream shall frighten my mind कोई भी बदसूरत स्वप्न मुझे नहीं डराएगा। मेरे माइंड को, मेरे मन को नहीं डराएगा। फ्राइटेन माने डराना, नहीं डराएगा। No ugly sight my eyes मेरी आँखों के आगे कोई भी बुरा दृश्य नहीं आएगा। वो बात कर रहा है, जब वो सो जाएगा तो सपनों में क्या स्थिति होगी। कई बार हमने देखा है कि सपनों में बड़े बुरे बुरे सपने आते हैं हमें, हम डर जाते हैं, माइंड डर जाता है, आँखों के आगे भूत, प्रेत, सांप वगैरह यानी क्या क्या दिखता है। तो वो ऐसी आशा नहीं करता। बच्चा कहता है, no ugly dream shall frighten my mind. कोई भी बदसूरत स्वप्न मेरे माइंड को नहीं डराएगा। No ugly sight my eyes. मेरी आँखों के आगे कोई बुरा दृश्य नहीं आएगा। बट स्लम्बर, स्लम्बर माने गहरी नींद, but slumber will hold me tightly, परंतु जो नींद है वो मुझे टाइटली जोर से होल्ड कर लेगी, जकड़ लेगी, यानी मुझे अच्छी नींद आ जाएगी। Till I wake in the dawn. D A W N, dawn जो है वो सुबह के पहले का जो समय होता है, चार पाँच बजे का, उसको बोलते हैं। वो कहता है सुबह हो, सुबह जागने से पहले तक नींद मुझे अच्छे से जकड़ लेगी, अच्छी नींद आएगी। And hear the thrushes singing in the lilacs round the lawn. और वो कहता है जब वो सुबह उठेगा तो वो हियर, वो सुनेगा थ्रशेज, थ्रशेज एक प्रकार की छोटी छोटी गाने वाली चिड़ियाएँ होती हैं जो सुबह आती हैं, वो गा रही होंगी इन the lilacs. Lilacs सफ़ेद या बैंगनी रंग के फूलों वाली झाड़ी होती है जिनमें कि सफ़ेद या बैंगनी रंग के फूल लगते हैं, ऐसी झाड़ियाँ बड़ी सुंदर दिखती हैं वो। राउंड the lawn, lawn माने जो उसका बगीचा है सामने घर के। वो कहता है कि मैं उस अपने लॉन में, बगीचे में जो लिलेक्स हैं, छोटी सी झाड़ियाँ रंग बिरंगे फूलों वाली, उनमें थ्रसेज काली गाने वाली चिड़िया को सुनते हुए को सुनूँगा। तो इस तरीके से ये बहुत ही अच्छी पोएम है जो बताती है सुबह उठ कर के हमें क्या करना चाहिए, रात को हमें प्रेयर करना चाहिए, दिन भर हमें किस तरीके से मुस्कुराते हुए बिता बिताना चाहिए और रात को हमें बुरे सपनों की उम्मीद नहीं करनी चाहिए और अच्छी सुबह की अगले दिन के लिए अच्छी सुबह हो इसके लिए हमें प्रेयर करनी चाहिए। चलिए इसके क्वेश्चन एंड आंसर देखते हैं। इसमें चार क्वेश्चंस हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट है, ये बहुत बार पेपर में आया है। इसके चार ही क्वेश्चन हैं, इनके क्वेश्चन आंसर तो आप याद ही कर लें, आपको बोर्ड के पेपर देख सकते हैं उसमें किस तरीके से इसके क्वेश्चन आंसर वर्कबुक के आते हैं। पहला क्वेश्चन है, why was the boy happy all the day? बच्चा दिन भर खुश क्यों था? लड़का दिन भर खुश क्यों था? आंसर है, द बॉय वाज हैप्पी, लड़का खुश था, because he woke up before the morning, क्योंकि वह सुबह से पहले जाग गया। He did not say an ugly word but smiled and played. उसने एक भी बुरा शब्द नहीं कहा, बस मुस्कुराता रहा और खेलता रहा। ये जो छिप गया है इस घड़ी के पीछे, ये ही है, because he he woke up. ठीक है, क्वेश्चन टू देखें, what did the boy remember to do before going to bed? सोने से पहले बच्चे को क्या याद आया? आंसर है, the boy remember to pray before going to bed. सोने से पहले उसको प्रार्थना करने की याद आई। Question third, what was the boy hoping while going to bed? सोते समय, बिस्तर पर जाते समय लड़का क्या उम्मीद कर रहा था, क्या होप कर रहा था? तो आंसर है, the boy was hoping while going to bed, बिस्तर पर जाते समय बच्चा उम्मीद कर रहा था, that no ugly dream shall frighten his mind, कि कोई भी बेकार स्वप्न उसको नहीं डराएगा, and no ugly sight his eyes, और उसकी आंखों के आगे कोई भी बदसूरत दृश्य नहीं आएगा। चौथा क्वेश्चन है, what did the boy find when he woke up?
जब वो जागेगा तो वो क्या देखेगा, क्या पाएगा, क्या पाएगा वो जब अगले दिन जागेगा टुमारो। आंसर है the boy heard the thrushes singing in the lilacs round the lawn when he woke up. तो जब वो जागेगा तो वो अपने लॉन में, लॉन के चारों तरफ जो लिलैक्स झाड़ियाँ लगी हैं सफ़ेद बैंगनी रंग के फूलों वाली, उनके चारों तरफ थ्रशीज छोटी छोटी चिड़िया, गाने वाली चिड़िया, वो उसकी आवाज़ को सुनेगा। तो आपको पोएम और क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा उम्मीद करते हैं। यदि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, if you want to join our WhatsApp group classes जो नाइन से ट्वेल्थ तक चलती हैं, then message us on our WhatsApp number six two six double four seven two three nine one. आप अपने स्कूल का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख करके हमको इस नंबर पर मैसेज करें, हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड कर लेंगे और आप अपनी रेगुलर पढ़ाई जारी रख सकते हैं। यदि आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना नहीं चाहते तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो आपके मोबाइल पर पहुंच जाएगा। सब्सक्राइब करना बहुत ही सरल है। आप जो वीडियो देख रहे हो उस वीडियो के नीचे इस तरीके से देखिए, ये लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा। ये हमारे चैनल का नाम है M.P.English classes, ये हमारे चैनल का मोनो है। यहाँ सब्सक्राइब लिखा हुआ आ रहा है, सब्सक्राइब को आप दबा देंगे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और सब्सक्राइब होने के बाद में ये लाल कलर का जो सब्सक्राइब लिखा हुआ है वो इस तरीके से वाइट कलर का हो जाएगा। आप देखिए सब्सक्राइब्ड लिखा आ जाएगा, मतलब आपने सब्सक्राइब कर लिया। और फिर बगल में ये बेल आइकॉन है, उन बेल आइकॉन को आप दबाएंगे, घंटी को दबाएंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल, पर्सनल और नन। तो आप ऑल को दबा देंगे तो मेरे सारे वीडियो आपके मोबाइल पर खुद ब खुद जैसे ही मैं अपलोड करूंगा पहुंच जाएंगे। तो बच्चों वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो इसको लाइक भी करें, थंब इम्प्रेशन दबाएं लाइक का, और दोस्तों को शेयर करें। Thank you.